दोस्तों, अगर हम हेल्दी और टेस्टी डिश की बात करें तो उसमें एक और डिश का नाम आता है, वो है litti chokha. हाँ दोस्तों, बहुत ही यम्मी होता है, बहुत ही हेल्दी होता है, बहुत ही टेस्टी होता है। यूपी का ये डिश है, बिहार बिहार का, पटना का। और ये जो भैया हैं ये भी पटना से ही आए हुए हैं और ये बहुत ही अच्छा litti chokha बनाते हैं। पिंपली सौदागर में है। मैं मैं लास्ट में सब कुछ इनके शॉप का नाम, मोबाइल नंबर सब रहेगा इसमें। कभी भी आपको, अगर आप पुणे पिंपरी के रहने वाले हैं, इनसे आप कांटेक्ट कीजिए। पार्टीज़ वगैरह का भी ये ऑर्डर करते हैं और अगर कभी भी आपके घर पे कोई गेस्ट आए और आपको उन्हें खिलाना हो तो ये ऑर्डर भी लेते हैं। होम डिलीवरी वगैरह आप सब इनसे बात कीजिए। लेकिन सच में गज़ब का है, इनके हाथ में क्या जादू है, सच में बोल रही हूँ। और वो जो litti chokha, वैसे तो आप पता नहीं आपको पता है या नहीं पता है दोस्तों, महाराष्ट्रन्स लोग जो होते हैं शायद उनको कम पता है, लेकिन अगर आपको कुछ ऐसा हेल्दी डिश या आपको मतलब बोलते ना हेल्दी रिच फूड अगर आप ढूंढ रहे हो तो ये ज़रूर खाएं। गरम गरम जब वो देसी घी में डाल कर देते हैं ना, उफ क्या मैं बताऊं दोस्तों। और इसके साथ जो चटनी होती है, चोखा, चोखा का मतलब होता है एक बैंगन की एक चटनी बनती है, उसे चोखा कहते हैं। वो चोखा, उसमें क्या टेस्ट होता है, मतलब हम कितना भी ट्राई करें इनके जैसी तो वो चटनी बनती ही नहीं। भाई मैंने इनसे रेसिपी भी पूछा था, लेकिन मेरी वैसी चटनी नहीं बनी। अगर अगर बनती भी तो मुझे ऐसा लगता था कि मैं अपने व्यूअर्स के साथ भी शेयर करूं कि यार एक ना एक दिन तो बनेगी, और जब अच्छी बनेगी ना तभी मैं इसकी रेसिपी आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अब तक तो हम एंजॉय करते हैं क्योंकि हमें बना बनाया मिल जाता है, तो फिर ऐसा लगता है कि भाई चलो हफ्ते में एक बार जाओ और खा के आओ। पर गज़ब का टेस्ट है दोस्तों, बहुत ही यम्मी बनता है ये। एक बार अगर आप वहाँ आसपास में कहीं रहते हो पुणे या पिंपली सौदागर में, तो इनका litti chokha ज़रूर ट्राई कीजिए दोस्तों। इनकी एक प्लेट की अगर मैं कॉस्टिंग बताऊं तो ये एक प्लेट हमें सिक्सटी रुपीज़ में देते हैं। एक प्लेट में दो लिट्टी का मतलब यानी कि एक टिक्की जैसी होती है, गेहूं की वीट की बनी रहती है। अंदर में ये लोग जो स्टफिंग करते हैं ना वो सत्तू का होता है। दोस्तों सत्तू काफ़ी हेल्दी होता है, काफ़ी मतलब उसमें बहुत प्रोटीन्स होते हैं। तो वो सत्तू का आटा डालकर उसे स्टफिंग करते हैं, फिर उसे गैस पर सेकते हैं और लास्ट में उसमें देसी घी में डुबो कर वो देते हैं। तो ये एक प्लेट जो है वो सिक्सटी रुपीज़ में देते हैं, जिसमें कि इनका दो मतलब लिट्टी होती है, दो मतलब टिक्की, उसके साथ तीन प्रकार की इनकी तीन मतलब अलग-अलग इनकी चटनियाँ होती है। भाई चटनी तो क्या लाजवाब होती है। एक तो तीखी वाली ग्रीन चटनी होती है, एक इनकी वाइट मूंगफली की चटनी होती है और एक इनकी बैंगन की तीखी तीखी चटनी होती है, मतलब काफ़ी स्पाइसी होती है। और जब गरम-गरम इस मतलब चौक लिट्टी और ये चोखा मिक्स करके हम खाते हैं ना, तो भाई गज़ब का मज़ा आ जाता है। अगर आपने नहीं ट्राई किया तो दोस्तों ज़रूर ट्राई कीजिए। आपके अगर आसपास में कोई लिट्टी चौके वाले भैया हैं तो भाई उनसे ज़रूर ट्राई कीजिए, क्योंकि इस तरह का डिश हमें हम मतलब हम कभी खाते नहीं। मुझे भी पहले नहीं पता था कि क्या होता है। मैंने एक बार मेरे बेटे के कहने पर मैं गई, क्योंकि मुझे लगता था पता नहीं ये क्या ही है, बट उसने जब मुझे बोला कि मम्मा आप एक बार खाओ, सच में मज़ा आ जाएगा। और भाई जब से मैंने खाया है तो मैं हफ्ते में एक बार ज़रूर ही जाती हूँ, खाने को स्किप करती हूँ और ये खाती हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि इससे भाई इससे ज़्यादा हेल्दी हमें और क्या ही मिलने वाला है। हाँ दोस्तों, बहुत ही यम्मी। और जब ऐसा कभी-कभी हमें लगता है कि भाई कोई हमें भी गरम-गरम ऐसे परोस के दे, हम सबको देते हैं, जब तक हम खाते हैं तब तक तो हमारा खाना बिल्कुल ठंडा सा हो जाता है, मज़ा नहीं आता। इनके हाथ का वो गरम-गरम litti chokha खाओ, उफ क्या बात है दोस्तों। अगर आप, आप कहीं भी रहते हो ना, आपके आसपास में इंक्वायरी कीजिए और litti chokha एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए दोस्तों। और आपको कैसा लगा, आपको वो कैसा लगा, उसका टेस्ट कैसा लगा, हमारे साथ कमेंट सेक्शन पे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अपना जो भी व्यू, जो भी अपनी राय है वो ज़रूर हमारे साथ शेयर कीजिएगा दोस्तों। और इस किसी से भी रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हो मुझसे कमेंट सेक्शन पे कभी भी पूछिए, 24 आवर्स में मैं आपको कभी भी उसका जवाब दे दूँगी दोस्तों। ये लिट्टी चौके वाले भैया का मैंने मोबाइल, जो बोर्ड में जो मोबाइल नंबर रहता है वो सब कुछ तो मैंने डाल ही दिया है, फिर भी अगर आपको कुछ पूछना हो तो मुझसे कमेंट सेक्शन पे आप पूछ लीजिएगा दोस्तों। तो चलिए आज की जो हमारी जो पूरी व्लॉगिंग थी वो इसी के ऊपर थी। जस्ट हमें इस ये बताना था कि एक हेल्दी डिश है, आप चाहें तो litti chokha घर पर भी बना सकते हैं, पर मुझे नहीं लगता कि वैसा टेस्ट आएगा भाई इनके जैसा। तो मुझे, मैंने बहुत बार ट्राई किया, मुझे, मैंने एक बार घर पे भी बनाया बट वैसा टेस्ट नहीं आया, बट हाँ अच्छा बना था, ठीक बना था। कि कभी हमें हेल्दी और एकदम अच्छा मतलब रिच फूड खाना हो तो ये आप अपने मेन्यू में ज़रूर शामिल कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, हाँ litti chokha के बारे में आप पहले से ही जानते थे, आपको पता था तो मुझे कमेंट सेक्शन पे ये भी बताइएगा कि आप भी उसके दीवाने हो। हाँ दोस्तों, मुझे तो पहले पता नहीं था, जब से मैंने खाना स्टार्ट किया मैं तो इसकी दीवानी हो गई हूँ। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में litti chokha के बारे में ही मुझे बताना था कि बहुत ही अच्छी डिश है, भले ही यूपी बिहार की है बट बहुत अच्छी है, एक बार ज़रूर ट्राई करना दोस्तों। तो चलिए फिर हम मिलेंगे कुछ बहुत ही अच्छे और इंटरेस्टिंग से ब्लॉग्स के साथ, अच्छे अच्छे रेसिपीज़ के साथ, अच्छे अच्छे कंटेंट्स के साथ, ओनली ऑन Disha's Hub पर। Then bye, take care.
ये क्लियर नहीं आ रहा है लेकिन अभी आया क्लियर। हंस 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 मोटू। No charges.
कौन सा कर रहा था वो कर रहा था।